लेकिन आज की तस्वीर और इस वक्त की तस्वीर पर हम चर्चा करते हैं। हमारे सहयोगी गौनिका अरोड़ा इस वक्त मेट्रो स्टेशन पर ही मौजूद है और मैं देख पा रही हूँ गौनिका, आपके पीछे बड़ी उत्साहित भीड़ नजर आ रही है जो प्रधानमंत्री मोदी को देखकर जय श्री राम के नारे भी लगा रही है।
देखिए बिल्कुल मीनाक्षी, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब यहाँ पर पहुंचे तो अंडर वाटर मेट्रो में उन्होंने खुद ट्रैवल किया, उन्होंने खुद उस चीज़ का एक्सपीरियंस किया जिसका एक्सपीरियंस अब वो तमाम लोग करेंगे जो भी अब आज के बाद इस kolkata metro में ट्रैवल करेंगे, जो कि हुगली नदी के नीचे चलेगी। हुगली नदी के बेस से 16 मीटर नीचे है और यही वजह है कि बच्चों के साथ प्रधानमंत्री ने ट्रैवल किया। इसके साथ साथ प्रधानमंत्री ने जो लोगों ने इस पूरे काम में अपना सहयोग दिया, जो भी वर्कर्स हैं मेट्रो के, उनसे प्रधानमंत्री ने बात की, इंजीनियर से बात की, ताकि प्रधानमंत्री खुद समझ रहे थे। हमने हमेशा देखा है कि पीएम हमेशा उस काम को समझते हैं जिस तरीके से काम किया गया, किस तरीके से 67 दिन में इस पूरी टनल को तैयार किया गया। प्रोजेक्ट बहुत लंबा था, कई साल तक लटकता रहा, लेकिन आखिरकार वो प्रोजेक्ट सिर्फ 66 दिन में पूरा हुआ और उसके बाद अब कन्वीनियंट हो जाएगा लोगों का हुगली नदी को क्रॉस करना, क्योंकि अगर आपको हुगली नदी को क्रॉस करना होता तो आपको हावड़ा ब्रिज को क्रॉस करना पड़ता था। उस हावड़ा ब्रिज को क्रॉस करने करने में ही लोगों को 1 से 1.5 घंटा, क्योंकि ट्रैफिक रहता था, इसकी वजह से लग जाता था। लेकिन अब वो चीज़ आसान हो जाएगी और क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा उत्साहित थे, बच्चों से प्रधानमंत्री मिले, कई बच्चे दूसरी ट्रेन में ट्रैवल कर रहे थे, वो भी बाकायदा देख रहे थे, उस चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे थे कि किस तरीके से अंडर वाटर जब आप ट्रैवल करते हैं तो वो फील दिया गया था, बाकायदा ब्लू लाइट वहाँ पर दिखाई गई, उसके जरिए दिखाया गया, वो एक्वा फील लोगों को दिया गया। यही वजह है कि ये kolkata metro इसलिए भी बहुत ज़्यादा खास हो जाती है क्योंकि पहली अंडर वाटर मेट्रो है। अभी तक भारत में ऐसा नहीं हुआ है, कई विदेशी कंट्रीज में जिसमें पेरिस, लंदन, जापान, वहां पर ये जरूर है, लेकिन अभी तक भारत में ये नहीं हुआ था और kolkata metro की तरफ से इसे सफल किया गया है। और खास तौर पर इसकी टेस्टिंग कई दिन तक की गई, क्योंकि जब भी ऐसा अंडर वाटर कोई भी टनल बनती है तो लीकेज ना हो जाए, इसकी हमेशा डर रहता है। लेकिन इसके लीकेज को लेकर भी पूरी तरह फुल प्रूफ ट्रायल किया गया, टेस्टिंग की गई और अगर कहीं से लीकेज होती भी है तो उसका भी अरेंजमेंट किया गया कि उसके गैस्केट खुल जाएंगे। इसके साथ साथ भूकंप से कितना 5 जोन तक के भूकंप को ये जो टनल है वो सह सकती है। तो जाहिर तौर पर kolkata के लोगों की जिंदगी बहुत आसान हो गई है इससे। मीनाक्षी, 520 मीटर लंबी है ये और इसके अलावा लगभग 4 से 5 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो आमतौर पर 1 से 1.5 घंटे में कवर होता था, अब 1 मिनट से भी कम टाइम में 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इसके साथ साथ 15,400 करोड़ की और भी परियोजनाओं की प्रधानमंत्री ने सौगात दी है। और इसके साथ साथ अब जब प्रधानमंत्री बारासात जाएंगे, वहां पर सबसे पहले देखना होगा कि प्रधानमंत्री क्या कहते हैं, वहां के मंच से क्या कहा जाता है, क्योंकि sandeshkhli की पीड़ित उन महिलाओं से भी मिलेंगे जिसको लेकर लगातार इस वक्त kolkata की राजनीति में हलचल मची हुई है। लेकिन उसको लेकर जब प्रधानमंत्री का संबोधन होगा तो उस पर सबकी नजर रहेगी। लेकिन ये हमेशा से हमने देखा है कि जब भी प्रधानमंत्री किसी भी ऐसे मेट्रो में या कहीं भी ऐसे ट्रैवल करते हैं तो हमेशा बच्चों से और वहां उस कार्य से जुड़े हुए लोगों से जरूर बात करते हैं। और वही तस्वीर आज हमने देखी और उस अंडर वाटर मेट्रो की सौगात आज kolkata के लोगों को मिल गई है।
और ये सौगात अब लोगों के लिए और कन्वीनियंट हो जाएगी। अब ये क्योंकि एक फर्स्ट पहला था, अब इसी तरीके की और तस्वीरें आपको अलग अलग जगहों पर देखने को मिलेंगी। जो बुलेट ट्रेन बन रही है, जो अगले कुछ साल में जो सपना बनकर पूरा होगा, वो बुलेट ट्रेन की टनल भी समुद्र के अंदर से जाएगी, तो ये भी अपने आप में बेहद खास होगी। तो ये सारी चीजें हैं जो देश के विकास में, जो प्रगति में योगदान दे रही हैं और अलग अलग तरीके की जो टेक्निक्स है जो इस्तेमाल की जा रही है, वो जाहिर तौर पर अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि पानी के नीचे से एक टनल को खोदना, क्योंकि बहुत ज़्यादा चैलेंजेस इंजीनियर्स के लिए भी रहते हैं कि वहाँ से गाद निकलती है कई तरह की, उस मिट्टी की कई कई लेवल पर टेस्टिंग की गई, अलग अलग सैंपल्स लिए गए ताकि ये पता लगाया जा सके कि ये पूरी तरह कन्वीनियंट है भी या नहीं है।
जी
और यही वजह है कि टेस्टिंग के बाद में 66 दिन में इस काम को मीनाक्षी पूरा किया गया।
बिल्कुल गौनिका, बहुत शुक्रिया आपका पूरी जानकारी के लिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज पश्चिम बंगाल का दौरा है।